Hello hi everyone, इस वीडियो में हम स्टेट स्कीम जो भी 2022 में न्यूज़ में रही हैं वो सब कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं अभी एग्जाम्स में। आपको वीडियो अंत तक देखना है और ध्यान से देखना है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ये तो अभी आया भी था एग्जाम्स में, which state government has launch Cha Shramik Kalyan Prakalp Yojana for tea workers. Tea workers के लिए किस स्टेट गवर्नमेंट ने चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना शुरू करी है? Option A Bihar, option B Manipur, option C Sikkim या फिर ऑप्शन डी त्रिपुरा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी त्रिपुरा की सरकार ने चाय श्रमिकों के लिए विशेष योजना मुख्यमंत्री चाय श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना की शुरुआत की है। इसके अलावा ये क्या करेगी, तो ये चाय श्रमिकों के लिए है बेसिकली, ताकि उनके लिए उनकी हकदार सुविधाओं को एकीकृत करके आवास, राशन और वित्तीय सहायता इनको सुनिश्चित करेगी। तो देखो, चाय जो बगान होते हैं ना, उसमें पचहत्तर परसेंट तो महिलाएं हैं। जो भी त्रिपुरा में चाय बगान है मोस्टली उसमें पचहत्तर परसेंट महिलाएं हैं। तो इसका उद्देश्य चाय बागान श्रमिकों के जीवन स्तर को ऊपर उठाना है और उनकी सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित करना है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं question number two, which state government has launched Annam Ezhutham scheme. किस राज्य सरकार ने एनम एजुथम स्कीम योजना शुरू करी है? Option A Telangana, option B Goa, option C Gujarat या फिर ऑप्शन डी तमिलनाडु। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी तमिलनाडु की सरकार ने ऐसा किया है। तो इसका विजन क्या है, तो इसका इंश्योर करना है कि जो भी बच्चे हैं उनको पढ़ना लिखना ठीक तरह से आ जाए, उनको समझ में आए। आठ वर्ष तक की आयु तक सभी छात्र समझ के साथ पढ़ने और बुनियादी अंकगणित स्किल, स्किल रखने में सक्षम होंगे। ओके, 2025 तक। तो इसके अलावा क्या होगा, जो बच्चे पढ़ नहीं पाते ना वो समक्ष हो जाएंगे इसके दौरान। नेक्स्ट आते हैं, मातृशक्ति उद्यमिता योजना किस स्टेट द्वारा लॉन्च करी गई है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए हरियाणा की सरकार ने मातृशक्ति उद्यमिता योजना शुरू की है। इसमें महिलाएं यदि अपने आप से स्वरोजगार स्थापित करने, करना चाहती हैं तो उनको ऋण प्रदान किया जाएगा, लोन दिया जाएगा उनको, पाँच लाख रुपए तक का उनको लोन दिया जाएगा। और इसका उद्देश्य क्या है, महिलाओं को सशक्त एवं आत्मनिर्भर बनाना इसका उद्देश्य है और महिलाओं को स्वराज, स्वरोजगार प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया जाता है इसके दौरान। नेक्स्ट आते हैं, which state government has launched Nalai Thiran skill programme for student under Naan Mudhalvan programme. इसका सही जवाब है ऑप्शन सी तमिलनाडु की सरकार ने ऐसा किया है। तो ये बेसिकली जो ये प्रोग्राम है नलाय थिरन, ये एम्प्लॉयमेंट जनरेशन से रिलेटेड है। इसमें जो भी स्किल्ड स्टूडेंट होंगे उनको इंडस्ट्री में एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा। इसके अलावा इसके, इस प्रोग्राम के अंतर्गत जो भी स्टेट गवर्नमेंट है वो ट्रेन करेगी पचास हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट, कॉलेज स्टूडेंट को कंप्यूटर साइंस में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, जो आजकल के जो सब्जेक्ट चल रहे हैं IT domain and solving using technology, problem solving using technology, तो इन सब में इनको ट्रेन करा जाएगा और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन से ये स्कीम रिलेटेड है।
Next question पे बढ़ते हैं। Which state has become the first LPG liquefied petroleum gas enabled and smoke free Indian state? तो ऐसा कौन सा बन गया है जो एकदम साफ सुथरा एलपीजी इनेबल्ड स्टेट बन गया है? तो ये है ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश। और ये किसके द्वारा हुआ है? तो जो स्कीम सेंट्रल सेंट्रल ने लॉन्च की थी प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, जिसमें क्या था कि जो भी 2016 में लॉन्च करी गई थी, जिसमें डिस्ट्रीब्यूट करना था पच्चीस पचास मिलियन से ज़्यादा एलपीजी कनेक्शन, जितने भी लोग बिलो पॉवर्टी लाइन के नीचे आते हैं उनको फ्री में सिलेंडर बांटना। और इसके इसके अलावा भी हिमाचल प्रदेश की सरकार थी, उसने भी मुख्यमंत्री गृहिणी सुविधा योजना शुरू करी थी। तो इन दोनों के वजह से ही जो इस हिमाचल प्रदेश है वो स्मोक फ्री इंडियन स्टेट बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में मध्य प्रदेश की किस योजना के तहत युवाओं को अपने उद्यम के लिए एक लाख रुपए से लेकर पाँच लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री क्रांति योजना। तो इसके अंतर्गत इनको लोन दिया जाएगा। तो बेसिकली दस हज़ार रुपये तक अब इनको मिल सकेंगे। एंड इसका एक मिनट रुको, यहाँ पे स्लाइड ये फ़ोटो गलत लग गया है लेकिन बाकी सब इसमें सही है। तो इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री क्रांति योजना के तहत युवाओं को अपने उद्यम के लिए एक लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक दिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पंजाब सीएम भगवंत मान, इन्होंने लॉन्च किया है कौन सा प्रोग्राम रिसेंटली? तो इन्होंने किया है लोक मिलनी। तो इसके अंतर्गत क्या होगा, ये ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेगा ताकि जितनी भी कंप्लेंट्स हैं लोगों की स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स को लेकर वो यहाँ पे सब रीएड्रेस करी जाएंगी। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट को बढ़ते हैं। किस राज्य में गृह मंत्री द्वारा भारत पाक सीमा पर सीमा प्रदर्शन परियोजना का उद्घाटन किया गया? कि यहाँ पे इंडिया पाक बॉर्डर व्यू दिखाया जाएगा आपको। तो ये है ऑप्शन बी, गुजरात की सरकार में ऐसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which state government started the gene bank project? किस स्टेट गवर्नमेंट ने जीन बैंक प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट शुरू करा है? तो इस ये किया है ऑप्शन ए महाराष्ट्र की सरकार ने। तो इसमें क्या होगा, जितने भी जेनेटिक रिसोर्सेज हैं महाराष्ट्र में, जैसे मैरिन डाइवर्सिटी से रिलेटेड हैं या फिर लोकल क्रॉप्स की सीड से रिलेटेड हैं या फिर एनिमल डाइवर्सिटी से रिलेटेड हैं, उनको जीन बैंक प्रोजेक्ट में कलेक्ट करा जाएगा और उनका संरक्षण किया जाएगा। ठीक है, जैसे देखो प्लांट में कोई सीड है अच्छी वैरायटी का तो उसको कंजर्व कर लिया, फ्रीज कर लिया, तो इसी को तो जीन बैंक कहते हैं कि उसके जीन को कलेक्ट करना और फ्रीज करना ताकि आने वाले समय में उसका संरक्षण किया जा सके, उसका वापस से यूज किया जा सके। ओके, तो बाकी और भी एरियाज़ हैं लेकिन ये मेन यहाँ पे लिख दी है मैंने। नेक्स्ट बढ़ते हैं। किस स्टेट गवर्नमेंट ने नारी को नमन स्कीम लॉन्च की है? तो ये की है ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश की सरकार ने नारी को नमन स्कीम लॉन्च की है। इसके अंतर्गत क्या होगा, जितना भी फेयर होता है बसेस में, Himachal road transportation corporation buses में जितना भी फेयर होता है, किराया होता है, उसमें पचास प्रतिशत की छूट मिलेगी उनको। और ये बहुत अच्छी पहल है।
किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना की? तो ये की है ऑप्शन ए हरियाणा की सरकार ने। इसमें क्या होगा, बागवानी किसानों की फसलों में प्रतिकूल मौसम और प्राकृतिक आपदाओं के कारण से होने वाले जो भी नुकसान होता है, उससे जो भी प्राकृतिक आपदाएं डिजास्टर्स आते हैं उससे जो भी नुकसान होता है उसकी सरकार भरपाई करेगी। और जैसे कि सब्जियों और मसालों के लिए तीस हज़ार पर एकड़, ओके, फल के लिए चालीस हज़ार पर एकड़। तो इसमें मेरी फसल मेरा ब्यौरा के तहत पंजीकृत किसानों के लिए वैकल्पिक तौर पर ये योजना होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सांस कंपेन जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में था किससे रिलेटेड है? तो सांस कंपेन रिलेटेड है निमोनिया से और इसकी फुल फॉर्म है social awareness and action to neutralise pneumonia successfully. And ये आता है मिनिस्ट्री किसके अंतर्गत? Ministry of health and family welfare. Next question पे बढ़ते हैं। काशी यात्रा स्कीम किस स्टेट से रिलेटेड है? तो देखो काशी आप उत्तर प्रदेश से इसको आप कनेक्ट करेंगे, लेकिन नहीं, इसका आंसर है कर्नाटक। काशी विश्वनाथ की यात्रा करने के लिए है, लेकिन स्टेट ने लॉन्च किया है कर्नाटक की सरकार ने। तो इसमें ही कर्नाटक की सरकार जो भी वाराणसी में उत्तर प्रदेश में काशी विश्वनाथ है वहाँ पे जो भी पिलग्रिमेज लोग जाएंगे तो उनको सब्सिडी दी जाएगी, ओके, उनके जो किराया लगता है उसमें सब्सिडी उनको प्रदान की जाएगी। तो ये 2022-23 के बजट में अनाउंस की गई थी। तो गवर्नमेंट ने स्कीम सब्सिडी स्कीम लॉन्च की है काशी यात्रा स्कीम के लिए। तो इसके अंतर्गत क्या होगा, तीस हज़ार जितने लोगों को स्टेट में बेनिफिट होगा इससे, जो भी विजिट करेंगे काशी विश्वनाथ टेम्पल जो कि वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, एंड कर्नाटका से जो भी जाएंगे इस स्कीम के अंतर्गत पाँच हज़ार रुपये का फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा जो भी लोग वहाँ पे जाएंगे। तो ये टूरिज्म को बढ़ावा देगा बेसिकली। और जो भी लोग जाना चाहते हैं और नहीं जा पा रहे हैं फाइनेंशियल दिक्कतों की वजह से, तो वो भी विजिट कर पाएंगे। कुछ लोगों का बहुत मन होता है जाने का लेकिन वो नहीं जा पाते, तो उनके लिए बड़ी अच्छी स्कीम है। Which state government has launched a new school health scheme Sehat to check the health of school children? तो किस स्टेट ने लॉन्च की है ये कि बच्चों की हेल्थ को चेक करने के लिए? तो ये की है हरियाणा की सरकार ने। ऑप्शन ए हरियाणा की सरकार ने इसको लॉन्च किया है। तो जिसमें क्या होगा, जितने भी 25 लाख स्टूडेंट हैं टोटल, उनका हेल्थ चेकअप कराया जाएगा बाई एनुअली, साल में दो बार। और अच्छी स्कीम है सेहत स्कीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government has launched Aanchal Karyakram to specially take care of pregnant ladies. तो आंचल प्रोग्राम किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो ये किया गया है राजस्थान की सरकार के द्वारा। और यहाँ पे जो भी प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनके जो जो भी डिलीवरी के दौरान जो भी दिक्कतें आती हैं उनको सॉल्व करने के लिए है बेसिकली, उनको सुविधाएं प्राप्त करी जाएँ, इसके लिए ये स्कीम है आंचल प्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government has launched Mahila Nidhi loan scheme to promote women empowerment and self reliance. तो ये करी है राजस्थान की सरकार ने। महिला निधि लोन स्कीम इन्होंने लॉन्च करी है। इसके दौरान महिलाओं को प्रोत्साहन मिलेगा, सेल्फ वुमेन एम्पावरमेंट इससे जनरेट होगा। तो इसमें क्या होगा, जितना भी लोन है, जैसे चालीस हज़ार का लोन अगर कोई महिला चाहती है तो अड़तालीस घंटे के अंदर ये क्रेडिट हो जाएगा। इसके अलावा यदि चालीस हज़ार से ऊपर वो चाहती है तो पंद्रह दिन के अंतर्गत उनको मिल जाएगा। ओके, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना शुरू करी है ताकि वो फाइनेंशियल असिस्टेंट दे सकें जो भी बच्चे अनाथ हैं ओके तो ये करी है मध्य प्रदेश की सरकार ने। इसका नाम है मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना। पाँच हज़ार से आठ हज़ार आर्थिक सहायता इनमें दी जाएगी। तो योजना के दो उद्देश्य हैं। पहला ये है कि बाल देखरेख संस्थाओं को छोड़ने वाले अठारह वर्ष से अधिक आयु अगर ऐसा कोई व्यक्ति हो जाता है बालक जिसकी आयु अठारह से ज़्यादा हो जाती है और वो ऑर्फन केंद्र को छोड़ के चला जाता है तो उस ये सरकार का ज़िम्मेदारी बनती है कि उनको आर्थिक एवं शैक्षणिक सहयोग देकर उनको समाज में पुनर्स्थापित करना। इसके अलावा अठारह वर्ष की आयु तक के अनाथ बच्चों को जो अपने संबंधियों अथवा संरक्षकों के साथ जीवन यापन कर रहे हैं उनको स्पॉन्सरशिप उपलब्ध कराना। ओके, किस स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत लॉन्च हुआ है पंचामृत योजना ताकि शुगर केन जो कि गन्ने की खेती होती है उसको प्रमोट किया जाए न्यू टेक्नोलॉजी के द्वारा। तो ये की है उत्तर प्रदेश की सरकार ने, बहुत अच्छी पहल है। तो इसमें शुगर केन कल्टीवेशन प्रमोट किया जाएगा। इसके अलावा जो गन्ना किसान की, जो भी किसान गन्ना उगाते हैं उनकी आय दुगनी हो जाएगी। नई टेक्निक नई टेक्निक जैसे कि विद्या ट्रेंच, पेड़ी प्रबंधन, ड्रिप इरिगेशन, मल्चिंग और सह फसल, इनसे होगी नई खेती। ओके, किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है मुख्यमंत्री breakfast scheme in primary school to overcome the nutrition deficiency of children? तो ये करी है तमिलनाडु की सरकार ने। जो भी बच्चे न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी से गुजर रहे हैं कि उनको न्यूट्रिशन नहीं मिलने के कारण उसके शरीर में ठीक से विकास नहीं हो पा रहा है, ठीक से वो पढ़ लिख नहीं पा रहे हैं, तो ये करी है मुख्यमंत्री ब्रेकफास्ट स्कीम तमिलनाडु की सरकार ने। अच्छी पहल है, यहाँ पे बच्चों को अच्छा ब्रेकफास्ट दिया जाएगा। तो एक सौ पचास से पाँच सौ ग्राम तक का ब्रेकफास्ट यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। कभी सांभर होगी, कभी वेजिटेबल होगी, कभी कुछ होगा, कभी मिलेट होगा, तो ये सब ब्रेकफास्ट में दिया जाएगा। किस स्टेट गवर्नमेंट ने आसरा पेंशन स्कीम लॉन्च की है, किसके लिए? For welfare measure and social security. तो ये करी है तेलंगाना की सरकार ने। एंड इसके अंतर्गत क्या है, ये एक वेलफेयर स्कीम है ताकि जो ओल्ड पीपल हैं उनको पेंशन दी जाए, या फिर जो विधवाएँ हैं, या फिर गोड कम्युनिटी है, या फिर पेशेंट हैं, या फिर एड्स अफिलेटेड पीपल हैं, या फिर फिजिकल डिसेबल्ड हैं, तो उन लोगों को वेलफेयर स्कीम सोशल सिक्योरिटी के अंतर्गत प्रोवाइड करी जाए। ये आसरा पेंशन के अंतर्गत बताया गया है, तेलंगाना की सरकार ने इसको लॉन्च किया है। Which state government has launched Himkad scheme to bring the gap between irrigation potential created and irrigation potential used? Himkad scheme launch करी गई है किसके लिए? ताकि जो सिंचाई से जो हम जो हमारा पोटेंशियल है जो क्रिएट किया जा सकता है, लेकिन जो पोटेंशियल यूज हो रहा है उन दोनों के बीच में जो गैप आ रहा है कि जितना हो सकता है उतना नहीं हो रहा है, तो उस ब्रिज को, गैप को कम करने के लिए हिमकैद स्कीम लॉन्च की गई है। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने की है, किसानों के लिए करी गई है बेसिकली।
तो इसमें क्या होगा, ये end to end connectivity provide करेंगे फार्मर फील्ड में, ताकि इनको वाटर कंजर्वेशन इनका बेटर हो, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन बेटर हो, इंटीग्रेटेड फार्मिंग हो। इसके अलावा इतनी सारी लैंड को इन्होंने कमांड एरिया डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ के अंतर्गत लिया है। किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है चिराग योजना, ताकि वो फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर सकें जो भी बच्चे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस में आते हैं। तो ये करी है हरियाणा की सरकार ने। और जो भी बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते थे लेकिन वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ना चाहते हैं, उनको उनकी इतनी आय नहीं है, तो गरीब बच्चे भी अब प्राइवेट स्कूलों में फ्री में पढ़ सकेंगे। ये चिराग योजना के अंतर्गत तय किया गया है। किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है rain rain water harvesting scheme, जिसका नाम है Chhata, to improve the ground water level. तो ये करी है उड़ीसा की सरकार ने। और जो भी ग्राउंड वाटर लेवल में हम वाटर को ऐसे ही चलने देते हैं, कंजर्व नहीं करते, जो भी बारिश आती है तो ऐसे ही चली जाती है, तो उसका भी सदुपयोग किया जाए। इस तरीके से छाता प्रोग्राम लॉन्च किया गया है उड़ीसा की सरकार द्वारा। इस तरीके से यहाँ पे रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो सकती है। तो इसकी फुल फॉर्म है छाता की community harnessing and harvesting rain water artificially from terrace to aquifer. या तो आपको स्कीम का नाम दे देते हैं कि किस स्टेट से रिलेटेड है या फिर इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, दो चीज़ें ही पूछी जाती हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम मैं दूसरे वीडियो में कवर कराऊंगी, इसमें स्टेट गवर्नमेंट स्कीम है ओनली। तो इसकी फुल फॉर्म ये है और ये पाँच साल के लिए इंप्लीमेंट करी जाएगी। और इसका मेन उद्देश्य क्या है कि कंजर्व करना है रेन वाटर को अर्बन लोकल बॉडीज़ में, और जहाँ पे वाटर स्केर्स ब्लॉक्स हैं, जहाँ पे पानी की कमी है, उन एरियाज़ में आ, पानी की कमी को पूर्ति करने के लिए वाटर हार्नेस सेंटर बनाए जाएंगे और रेन वाटर रेन वाटर को कलेक्ट करा जाएगा। किस स्टेट ने लॉन्च की है rural backyard piggery scheme for welfare of farmer, cattle से रिलेटेड है ये, मेघालय की सरकार ने इसको लॉन्च किया है। एंड इसके अलावा इससे क्या होगा, फार्मर्स जो भी अपनी जीविका चलाते हैं through the different livestock farming activities की जीव जंतुओं का पालन करके, तो उनको हेल्प मिलेगी इससे। किस स्टेट गवर्नमेंट, ये अभी मैंने पहली स्लाइड में कराया था आपको। तो ये चाय श्रमिकों के लिए है योजना, चाय श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना, त्रिपुरा की सरकार ने इसको लॉन्च किया था। किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है लाडली लक्ष्मी योजना 2.0, मतलब इसका सेकंड वर्जन है, to provide better education and health to women citizens. तो ये की है मध्य प्रदेश की सरकार ने ही। तो इसका उद्देश्य क्या है, बेटियों को पढ़ाओ, सिखाओ और आत्मनिर्भर बनाओ, महिला एवं बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश। इसके अलावा इस योजना के अंतर्गत बेटियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सशक्त किया जाएगा। इसके तहत राज्य की बेटियों को कॉलेज शिक्षा के लिए पच्चीस हज़ार रुपये की सहायता प्रदान करी जाएगी और जो भी बेनिफिशियरी आते हैं उनको पढ़ाई का पूरा खर्चा राज्य सरकार उठाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which state government has launched e stamp facility to end the practice of paper stamp paper. तो ये की है पंजाब की सरकार ने। अब यहाँ पे पेपर स्टैम्प नहीं यूज किया जाएगा, ई स्टैम्प यूज किया जाएगा। इससे थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी भी आती है और थोड़ा सा जो धोखेबाजी होती है वो भी कम हो जाती है।
तो इसका उद्देश्य है कि वो मोर इफिशियंसी लाएँ और स्टेट रेवेन्यू को चेक करने के लिए इफिशियंसी ज़्यादा आए और फिजिकल जो स्टैम्प पेपर है उनकी जगह ई स्टैम्प पेपर आए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, government of which state has started Pankh Abhiyan to make girls and women self reliant. तो ये की है मध्य प्रदेश की सरकार ने। इसका उद्देश्य है राष्ट्रीय बालिका दिवस पर इसको लॉन्च किया गया था। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत एंड पंख अभियान 24 जनवरी को उन्होंने शुरू किया था और ये बेटियों से रिलेटेड है, मध्य प्रदेश से है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माना उरु माना बड़ी प्रोग्राम किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, कौन से स्टेट है ये? तो ये है तेलंगाना। माना उरु मानो बड़ी, स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करना, स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना, उससे रिलेटेड है ये। तो स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना, अच्छे बनाना स्कूल्स को, ये इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state Sundarban mini zoo जिसने लॉन्च किया है? सुंदरबन मिनी जू कौन से स्टेट का है जिसने लॉन्च किया है एडॉप्ट वन एनिमल इनिशिएटिव? यहाँ पे वन है, ओके, यहाँ पे आप पता नहीं कैसे लग गया, वन है या फिर ए है। तो गुजरात की सरकार ने इसको लॉन्च किया है सुंदरबन मिनी जू। तो एनजीओ रनिंग अहमदाबाद सुंदरबन मिनी जू ने लॉन्च किया है adopt an animal initiative to overcome financial hardship posed by Covid. जो भी फाइनेंशियल फाइनेंशियल हार्डशिप हुई है स्टेट द्वारा, तो उसकी थोड़ी सी भरपाई हो जाए, तो एडॉप्ट एन एनिमल इनिशिएटिव इसके अंतर्गत ही चलाया गया है। और आप इसको वेस्ट बंगाल से नहीं कनेक्ट करना, यहाँ पे ये जू है, ये NGO running Ahmedabad Sundarban mini one zoo है, okay. Sahay Yojana to promote sport in rebel hit areas was launched by which state of India. Sahay Yojana है किस स्टेट के द्वारा चलाई गई है ताकि जो भी रेबल हिट एरियाज रहे हैं उनको उनको स्पोर्ट प्रमोट किया जाए वहाँ पे। तो ये है झारखंड की सरकार ने ऐसा किया है। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, जो भी यूथ नक्सल अफेक्टेड एरियाज़ में रहते हैं उनको मोटिवेट करना, उनको पॉजिटिव लाइफ देना ताकि उनकी जो आइडेंटिटी है वो स्पोर्ट्स के द्वारा बन बन सके। और आजकल तो स्पोर्ट्स बहुत महत्व रखते हैं और आपको अगर आइडेंटिटी बनानी है तो ये भी बहुत अच्छा फील्ड है, ओके। Which state या फिर यूटी ने कंस्ट्रक्ट किया है thirty three hundred kilometre of rural road in two thousand twenty twenty one under the Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. तो ये करी है जम्मू कश्मीर की सरकार ने और ये एक यूटी है। तो इसके अलावा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना देख लेते हैं। तो ये एक नेशन वाइड प्लान था, ओके। इसमें क्या था कि जितनी भी ऑल वेदर रोड कनेक्टिविटी है अनकनेक्ट अनकनेक्टेड विलेज से कनेक्ट हो सकें। इसके अलावा जो भी पॉपुलेशन है above five hundred in the plains and above to five hundred in the hilly region, उनको ऑल वेदर रोड से कनेक्ट किया जा सके। तो ये तो रही इसकी बात। इसके अलावा सड़क जम्मू कश्मीर ने बना दी है इतनी। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, किस स्टेट ने लॉन्च की है Parai Shikshalaya neighbourhood school scheme to conduct classes in open ground for primary student. जो भी बच्चे हैं जिनको धूप नहीं मिलती है, जब अंधेरे अंधेरे कमरे में रहेंगे धूप ही नहीं मिलेगी, पोषण ही नहीं मिलेगा, तो इसके लिए उन्होंने खुले में पढ़ाने का, जो भी प्री प्राइमरी स्कूल में जो स्टूडेंट्स आते हैं उनको खुले एरिया में पढ़ाने का एनवायरनमेंट का, जहाँ पे धूप भी आ सके, नेचुरल एयर भी आ सके।
और एक खुला एनवायरनमेंट हो, तो ये करी है वेस्ट बंगाल की सरकार ने। तो परिशिक्षालय एंड ओपन एयर क्लासरूम है ये, जिसमें क्लास वन टू सेवन बच्चों को इनकरेज किया जाएगा कि वो अपने खुले में पढ़ सकें। ओके, इसके अलावा जो भी बच्चे कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक में ड्रॉप आउट हुए थे उनकी एजुकेशन को भी कंटिन्यू किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है किस स्टेट की ने कि purple revolution, government has launched purple revolution in Jammu and Kashmir. तो किस कल्टीवेशन से रिलेटेड है, किस क्रॉप से रिलेटेड है? तो ये है लेवेंडर से रिलेटेड। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत ये जो है ये लॉन्च किया गया है और रिवॉल्यूशन किया गया है ताकि लेवेंडर को जम्मू कश्मीर का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट बना सकें। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत आत्मनिर्भर सेल्फ रिलायंस बनना इसका उद्देश्य था। इसके अलावा जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट में कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो आसपास नहीं है कहीं और बहुत वैल्यूएबल है, आप उसको पहचान दिला सकते हैं। तो इसलिए अगर आपका कुछ है ऐसा तो उसको वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत पहचान मिलेगी, तो उसको ग्लोबली या फिर पूरे संसार में उसकी वो होगी समृद्धि। तो लेवेंडर जो है डोबा ब्रांड प्रोडक्ट के अंतर्गत डिज़ाइन किया जाता है और वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत ये प्रमोट किया जाता है। जन निगरानी ऐप किस स्टेट का है? तो ये भी जम्मू कश्मीर का है। इसमें क्या होगा, ये department of rural development and Panchayati Raj के द्वारा लॉन्च किया गया था। इसका एम था कि जो भी व्यक्ति कंप्लेन कंप्लेन करते हैं वेरियस स्कीम रिलेटेड जिनकी कंप्लेंट होती हैं तो उनको सॉल्व किया जाए। इसके अलावा ये twenty four seven internet based platform है, तो इसमें रिपोर्ट कर सकते हैं आप, रिजॉल्व जो भी आपके ग्रीवियंसेस हैं स्कीम से रिलेटेड वो आप यहाँ पे सॉल्व करा सकते हैं। Under which scheme non working womens and student will be given work by Sikkim government. तो जो भी महिलाएँ काम नहीं करती हैं, जो भी छात्राएँ काम नहीं करती हैं, उनको सिक्किम गवर्नमेंट जो है वो रोजगार प्रदान करेगी। तो इस स्कीम का नाम है अम्मा एंड बहिनी स्कीम। तो अम्मा योजना नॉन जो भी नॉन वर्किंग मदर्स हैं उनके लिए है और बहिनी स्कीम जो भी गर्ल्स स्टूडेंट हैं स्टेट में उनके लिए है। ओके, विच स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है Matrishakti Udyamita Yojana to provide women entrepreneur on international women's day? तो ये किया है हरियाणा की सरकार ने। Which state government has launched Niramay project? किसने किया है निरामय प्रोजेक्ट शुरू? तो ये किया है असम, असम की सरकार ने। इसमें क्या होगा, इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जाएगा ताकि टेलीमेडिसिन मतलब फ़ोन पे ही आप बात कर सकते हैं जो भी आपको प्रॉब्लम है हेल्थ से रिलेटेड, पेशेंट्स का हेल्थ रिकॉर्ड चेक करना, जो भी डाटा है उसको देखना असम के डिस्ट्रिक्ट्स में चलाई जाएगी। Which state has launched Kaushalya Matritva Yojana? तो ये किया छत्तीसगढ़ की सरकार ने कौशल्य मातृत्व योजना शुरू की है। तो यहाँ पे पाँच हज़ार का पाँच हज़ार का असिस्टेंट दिया जाएगा वोमेन बेनिफिशियरी को जिनकी अगर दूसरी बेटी होती है। तो यहाँ पे गर्ल चाइल्ड जो होती है उसके अपब्रिंगिंग को, अब उसके एजुकेशन को हेल्प करने के लिए स्कीम लॉन्च की गई है ताकि बेटियों को बोझ ना समझा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, second phase of Swachh Bharat mission is to be implemented till which financial year? तो ये है ऑप्शन डी दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक।
तो इसका उद्देश्य क्या होगा, फोकस क्या होगा इसका? Open defecation free, sustainability and solid and liquid waste management पे होगा। पहले साफ सफाई पे था, अब यहाँ पे आ गया है। ओके, तो ये question, which Indian state UT is set, set to launch a new initiative for school student named एक तो खेलो एक तो पढ़ो। तो इसका, इसकी स्टेट है बी त्रिपुरा। तो इसके अंतर्गत पढ़ते खेलते बच्चों को पढ़ाया जाएगा, कुछ थोड़ी देर खेलो थोड़ी देर पढ़ो। Jeev Hala loan scheme for primarily for which among the following, इसके लिए है ये जीव हला लोन स्कीम? तो ये है ऑप्शन डी प्रिजनर्स के लिए। ओके, तो इन अकॉर्डेंस दिस प्लान जो भी फैमिली होगी उस यूजर की वो उसको लोन प्रोवाइड किया जाएगा इनमेट के नाम पे। तो यहाँ पे पचास हज़ार का लोन प्रोवाइड किया जाएगा फर्स्ट फेज में और सेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट पे। Which Indian state या फिर यूटी ने लॉन्च किया है नवीन रोजगार छतरी योजना? तो ये की है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश की सरकार ने। यहाँ पे क्या होगा, ये ओवरऑल डेवलपमेंट जो भी पीपल बिलोंग करते हैं शेड्यूल कास्ट को स्टेट में, उनकी हेल्प करने के लिए योजना शुरू करी गई है नवीन रोजगार छतरी योजना। Which union ministry is organising the Vriksharopan Abhiyan programme? तो ये कर रही है ministry of coal. Option B इसका सही जवाब है। प्रधानमंत्री आवास योजना किसके अंतर्गत आती है? तो ये आती है option A ministry of housing and urban affair के अंतर्गत। तो ये <coughs> प्रधानमंत्री आवास योजना जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इनिशिएटिव है। इसका उद्देश्य है अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोवाइड करना जो भी अर्बन पुअर है। तो टारगेट था इसका दो करोड़ बिल्डिंग का, टारगेट था इसका बीस मिलियन हाउसेस का। इसके अलावा अफोर्डेबल हाउसेस का इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक। इसके दो कंपोनेंट हैं, एक तो अर्बन में आता है, एक रूरल में आता है। ओके, लॉन्च हुआ था ये पच्चीस जून दो हज़ार पंद्रह को। जल शक्ति अभियान कब लॉन्च हुआ था? तो ये हुआ था ऑप्शन सी बाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। संचय जल बेहतर कल, वाटर को कंजर्व करने के लिए प्रोग्राम शुरू किया गया था। इसकी थीम थी catch the rain where it falls when it falls. Which state operated mission Parivartan to eliminate the cultivation of cannabis? तो ये है आंध्र प्रदेश की सरकार ने मिशन परिवर्तन शुरू करा है। इसके अंतर्गत जो भी इलीगल कैनबिस आप देखोगे स्टेट में उसको क्रैक डाउन किया जाएगा, उसको जला दिया जाएगा। Which state government has announced Nithana Bima Weavers Insurance Scheme for handloom and power loom weaver? जो भी हैंडलूम है, जो भी कताई बुनाई करते हैं उनके लिए स्कीम लॉन्च की गई है। तो ये की गई है ऑप्शन ए तेलंगाना की सरकार के द्वारा। इस स्कीम में क्या होगा, पाँच लाख का इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा जो भी वीवर्स की फैमिली है। इन केस ऑफ कोई भी अनफॉर्चुनेट डिमाइस यदि हो जाता है किसी व्यक्ति का, तो जो भी उसकी फैमिली होगी उसको पाँच लाख तक का इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा। और जो उसकी कवरेज है ये अठारह से उनसठ साल के लोगों के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है women at the work programme to provide five lakh job within two thousand twenty six to women with necessary employable skill? तो इसकी, इसका आंसर है कर्नाटक की सरकार ने ऐसा किया है।
इसके अंतर्गत वुमेंस को अट्रैक्ट करने के लिए ताकि वो काम कर सकें, तो इसका यही उद्देश्य है। तो ये डेवलप की गई है Karnataka digital economy mission in association with KEACH Karnataka skill development corporation. Next question है, which state government has launched the farmer registration and unified beneficiary information system और फ्रूट सॉफ्टवेयर? तो ये किया है कर्नाटक की सरकार ने, फार्मर्स के लिए है ये। तो यहाँ पे क्या होगा, सिंगल रजिस्ट्रेशन होगा आधार कार्ड के द्वारा कर्नाटक की भूमि जो भी है डिजिटाइज लैंड रिकॉर्ड सिस्टम, ताकि उनकी ओनरशिप को ऑथेंटिक किया जाए। किस स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंस की है विनय सामरस्य योजना, an awareness programme to eradicate untouchability in gram panchayat? तो इसका सही जवाब है कर्नाटक की सरकार ने ऐसा किया है ताकि एंटी एंटी अनटचेबिलिटी स्कीम है ये विनय सामरस्य योजना, और इसका एम है कि ये अनटचेबिलिटी को मिटा सके, जो भी ग्राम पंचायत में अनटचेबिलिटी है उसको हटा सके। तो, तो आर्टिकल 15, 17, 46 ये सब आर्टिकल 15 अनटचेबिलिटी से बात करता है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, 17 भी अनटचेबिलिटी से बात करता है, 46 ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में आता है कि स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि डिस्क्रिमिनेशन को कम करने के लिए वो कुछ स्टेप उठाए, और एटी नाइन्थ अमेंडमेंट 2003 भी ऐसे ही हुआ था। Which state in India is set to become the first in the country to introduce carbon neutral farming for better soil health? तो इसके, इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, केरल की सरकार ने ऐसा किया है कि पहले वो बन गई हैं कि कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग को इंट्रोड्यूस करने वाली ताकि उनकी सोइल की हेल्थ बेटर हो, तो ये बन गई है केरल की सरकार पहली ऐसी। ये क्वेश्चन आपके लिए है, when was Swachh Bharat Abhiyan launch? Simple सा क्वेश्चन है, इसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye, thank you for watching.